Good evening friends, welcome to HPTGT MEDICAL COMMISSION online classes. दोस्तों, रोज की तरह आज भी मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं जिसमें हम HPTGT और HPTET और HPPGT के सॉल्व जो है क्वेश्चन पेपर 2014 के क्वेश्चंस कुछ करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो मेरे वीडियो को देखने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें बाय सर्चिंग TGT MEDICAL, और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें, शेयर ज़रूर कर दें ताकि ये हर एक आदमी तक आपके पहुंच सके। तो मेरा नाम है दोस्तों शुभम शर्मा और मैं आज आपको क्या करवाऊंगा, सॉल्व पेपर क्वेश्चन पेपर जो है 2014 का करवाऊंगा। ठीक है, तो चलते हैं आज के मेरे वीडियो की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंटेलिजेंट मैमल्स आर, इनमें से कौन सा सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट मैमल होता है? क्या वेल होती है, क्या डॉल्फिन होती है, क्या एलिफेंट होता है, क्या कंगारू होता है? देखिए ये सारे के सारे मैमल्स ही हैं, पर इसमें पूछा गया है कि मोस्ट इंटेलिजेंट मैमल कौन सा होता है। तो देखिए आपका डॉल्फिन जो है वो मोस्ट इंटेलिजेंट मैमल होता है। ठीक है, अब मैमल क्या चीज है? मैमल एक तरह से वर्टिब्रेट है। ठीक है, वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट इसको क्यों बोला गया? क्योंकि इसके पास वर्टिब्रल कॉलम है, यानी कि बैकबोन है। ठीक है, दूसरा क्या कैरेक्टर है, इसके पास मेमोरी ग्लैंड्स भी प्रेजेंट होते हैं, मिल्क सिक्रेटिंग ग्लैंड्स। ठीक है, मेमोरी ग्लैंड्स ये, ठीक है, इस इस तरह से। तीसरा क्या कैरेक्टर है, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है इसके पास, फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। ठीक है, इस तरह से फोर चैम्बर्ड हार्ट कैसे, मतलब ये हार्ट है आपका, इसमें दो ऑरिकल्स होंगे और दो वेंट्रिकल्स होंगे नीचे। ठीक है, तो इस तरह से ये करेक्टर्स हैं आपके। तो इंटेलिजेंट मैमल कौन सा पूछा था आपका कि डॉल्फिन होता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। सेकंड क्वेश्चन है, इंसेक्ट एग्स आर, इंसेक्ट का जो एग होते हैं वो कैसा होता है? क्या होमोलेसिथल होता है, क्या टीलोलेसिथल होता है, क्या मियोलेसिथल होता है, क्या सेंट्रोलेसिथल होता है? तो जो इंसेक्ट का जो एग होता है वो आपका सेंट्रोलेसिथल होता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अब सेंट्रोलेसिथल समझ लो कि ये एक एग है, उसके बीच में अगर यॉक प्रेजेंट होता है, यॉक जो खाने वाला पोर्शन होता है, जो यानी कि जो आपका न्यूट्रिटिव पोर्शन होता है एग का, अगर बिल्कुल सेंटर में आपका यॉक प्रेजेंट होता है तो वो क्या होगा, आपका सेंट्रोलेसिथल एग होगा। तो इंसेक्ट का जो एग होता है वो आपका सेंट्रोलेसिथल होता है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sleeping sickness disease is transmitted by. Sleeping sickness जो डिजीज है वो ट्रांसमिट होती है क्या सैंड फ्लाई द्वारा, क्या एडिस इजिप्टी द्वारा, क्या सेसे फ्लाई द्वारा, क्या एनोफिलिस द्वारा? तो जो स्लीपिंग सिकनेस जो डिजीज है वो आपका सेसे फ्लाई द्वारा ट्रांसमिट होती है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a component of male genital system in cockroach. इनमें से कौन सा जो है मेल जेनिटल सिस्टम कॉकरोच का कंपोनेंट नहीं है? ठीक है, देखिए कॉकरोच के दो टाइप हैं, एक मेल है और एक फीमेल है। तो मैंने पूछा है कि मेल जेनिटल सिस्टम का कंपोनेंट कौन सा नहीं है इनमें से, तो देख लेते ऑप्शन। क्या फैलिक ग्लैंड नहीं है, क्या यूट्रिकुलर ग्लैंड नहीं है, क्या कोलेटरल ग्लैंड नहीं है, क्या फेलोमेयर्स नहीं है। ठीक है, तो जो मेल में होते हैं कॉकरोच में वो होते हैं आपके फैलिक ग्लैंड होता है, यूट्रिकुलर ग्लैंड होता है और फेलोमेयर्स होते हैं। तो बचा कौन सा? कोलेटरल ग्लैंड। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कि कोलेटरल ग्लैंड जो होता है वो मेल जेनिटल सिस्टम में नहीं होता। तो ये कहाँ होता है? ये फीमेल जेनिटल सिस्टम में होता है कोलेटरल ग्लैंड। ठीक है, तो ये जो आपका फीमेल में, फीमेल जेनिटल सिस्टम कॉकरोच में पाया जाता है और ये क्या करता है आपका, ये मिल्क को सिक्रेट करने का काम करता है, मिल्क सिक्रेट करने का काम करता है। ठीक है, तो कोलेटरल ग्लैंड जो होगा इसका ऑप्शन होगा सी ऑप्शन राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is absent in the stomach of camel. इनमें से कौन सा ऑर्गन जो है स्टमक के कैमल में, कैमल के स्टमक में अब्सेंट होता है? ठीक है, क्या ओमेसम होता है, क्या एबोमेसम होता है, क्या र्यूमन होता है, क्या रेटिकुलम होता है? तो देखिए एबोमेसम, र्यूमन, रेटिकुलम जो है आपका ये कैमल में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, ये ओमेसम जो है आपका, ओमेसम यहां पर ये आपका एब्सेंट होता है स्टमक में कैमल के। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, glochidium larva belongs to. Glochidium जो लार्वा है वो किससे बिलोंग करता है? क्या पाइला से बिलोंग करता है, क्या यूनियो से बिलोंग करता है, क्या लोलिगो से बिलोंग करता है, क्या सिप्री से बिलोंग करता है? तो जो ग्लोचिडियम लार्वा होता है वो आपका यूनियो से बिलोंग करता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ये लार्वा से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो आपके वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनमें से एक ना एक क्वेश्चन जो है वो आता ही आता है। ठीक है, तो इसके हम डिस्कस करेंगे ग्लोचिडियम लार्वा की, क्या ग्लोचिडियम लार्वा कहाँ प्रेजेंट होता है, क्या आपका यूनियन में प्रेजेंट होता है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो लार्वा के बारे में हम कई भी बीच बीच में डिस्कस करते रहेंगे, तो आप इसको ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, poison glands of snakes are homogeneous of. जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं स्नेक्स के वो होमोजिनस किसके होमोजिनस होते हैं? तो जो पॉइजन ग्लैंड्स है स्नेक्स के वो किसके होमोजिनस होते हैं? क्या इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स ऑफ फिशेस के होमोजिनस होते हैं, क्या स्टिंगरेज के होमोजिनस होते हैं, क्या सेबेशियस ग्लैंड्स के होमोजिनस होते हैं, क्या सलाइवरी ग्लैंड्स ऑफ वर्टिब्रेट के होमोजिनस होते हैं? तो देखिए जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं आपके, जो, जो पॉइजन ग्लैंड्स होते हैं स्नेक्स के आपके, वो एक तरह से सैलिवरी ग्लैंड्स ही होते हैं, ठीक है। तो वो वर्टिब्रेट के सैलिवरी ग्लैंड्स के होमोजिनस होते हैं, यानी कि सेम टू सेम होते हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं, वो अपना जो सैलिव सैलिवो होता है वो सिक्रेट करता है, बट वो जो सिक्रेशन होती है वो हिप्नोटॉक्सिन होती है, ठीक है। जो वो हिप्नोटॉक्सिन यानी कि एक टॉक्सिक सब्सटेंस होता है, जहरीला पदार्थ होता है, ठीक है। तो ऑप्शन जो होगा इसका आंसर वो आपका डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, monotreme are unique mammals because they. देखिए सबसे पहले आप मोनोट्रीम याद कर लीजिए कि क्या होता है। एक प्रोटोथेरिया की, प्रोटोथेरिया एक वो होता है, क्लास होती है, उसका ये ऑर्डर है, ठीक है, मोनोट्रीम, ठीक है। Monotreme are unique mammals because they क्या करते हैं उसमें, उनमें इनमें से कौन सा करेक्टर होता है, क्या वो पोजेस करते हैं हेयर को, क्या वो गिव बर्थ करते हैं यंग को, क्या सिक्रेट करते हैं मिल्क को, क्या ले करते हैं एग्स को, ठीक है। तो मोनोट्रीम जो होते हैं प्रोटोथेरिया के, वो आपके ले करते हैं एग्स को, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following amino acid has single codon. इनमें से कौन सा एमिनो एसिड का सिंगल कोडोन होता है, ठीक है। तो क्या आइसोल्यूसिन का होता है, क्या ट्रिप्टोफैन का होता है, क्या वेलाइन का होता है, क्या अर्जिनिन का होता है। तो देखिए जो सिंगल कोडोन होता है एमिनो एसिड का वो होता है ट्रिप्टोफैन का, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अब ये जान लीजिए कि कौन सा कोडोन होता है ट्रिप्टोफैन में, तो वहां पे यूजीजी होता है, ठीक है, तो यूजीजी कोडोन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, most fish do not sink in water because of the presence of. देखिए जो फिशेज होती है वो वाटर में डूबती क्यों नहीं है, उनमें क्या कौन सा ऐसा कैरेक्टर होता है जो उनको तैरने में मदद करता है? क्या उनके पास स्विम ब्लैडर होता है, क्या उनके पास एयर ब्लैडर होता है, क्या, क्या उनके पास एयर सैक्स होते हैं, क्या उनके पास बोथ ए एंड बी होता है? तो देखिए उनके पास स्विम ब्लैडर भी होते हैं और एयर ब्लैडर भी होते हैं, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, both and B, A and B, swim bladder भी होंगे और एयर ब्लैडर भी होंगे। तो ये थे हमारे टॉप टेन क्वेश्चंस आज के। तो अब चलते हैं दोस्तों हमारे आज के वन लाइनर्स के क्वेश्चन जो आपके वेरियस एग्जाम्स में भी आ सकते हैं, ठीक है। तो वन लाइनर्स क्वेश्चंस हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, pollination by winds is called as. जो विंड के द्वारा पॉलिनेशन होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं दोस्तों एनीमोफिली।
सेकंड क्वेश्चन है, which of the following organ of body is connected with the sense of touch. Body का कौन सा ऑर्गन जो है वो कनेक्ट करता है सेंस ऑफ टच, यानी कि हम अगर किसी को टच करते हैं तो वो एकदम से रिस्पॉन्स करेगा, ठीक है। तो वो क्या, कौन सा ऑर्गन होगा आपका, वो स्किन होता है कि हम किसी की स्किन को टच करते हैं वैसे ही जो है आपका रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स जो है माइंड को चल जाता है, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन है, barometer is use to measure. जो बैरोमीटर होता है वो किस चीज के मेजरमेंट के लिए यूज होता है, तो वो होता है आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, audio frequency for human lie in the range of. जो आदमी की सुनने की क्षमता होती है उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, वो होती है आपकी 20 टू 20,000 हर्ट्ज के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the intensity of earthquake is measured on. जो अर्थक्वेक की इंटेंसिटी है उसको किसमें मेजर किया जाता है, तो उसको किया जाता है रिएक्टर स्केल में, ठीक है। तो यहाँ पे पांचों के पांचों दोबारा से एक बार डिस्क्राइब कर देते हैं, ठीक है। पॉलिनेशन जो होती है विंड के द्वारा वो उसको बोलते हैं एनिमोफिली। उसी तरह से सेंस ऑफ टच वाला जो ऑर्गन होता है वो आपका स्किन होता है। उसी तरह से बैरोमीटर से आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर को क-, मापते हैं, ठीक है। उसी तरह से ह्यूमन की जो रेंज होती है सुनने की वो होती है आपकी 20 से बीस ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज होती है, ठीक है। उसी तरह से इंटेंसिटी ऑफ अर्थक्वेक को मेजर करने वाली जो स्केल होता है उसको बोलते हैं रिएक्टर स्केल, ठीक है। सिक्स्थ क्वेश्चन है, advice to convert mechanical energy into electrical energy. कौन उस डिवाइस का नाम बताना है जो आपकी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, तो उसको बोलते हैं दोस्तों डायनामो, ठीक है। सेवंथ क्वेश्चन है, सिल्क इज प्रोड्यूस्ड बाय। जो सिल्क होता है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, वो किया जाता है सिल्क वॉर्म के प्यूपा द्वारा, ठीक है। सिल्क वॉर्म एक ऑर्गेनिज्म होता है, वो उसके प्यूपा द्वारा जो है सिल्क जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है। उसी तरह से नाइट विजन अपरेटस यूज्ड, जो नाइट विजन का जो अपरेटस होता है वो क्या यूज करता है, तो वो हमारी इंफ्रारेड रेज को यूज करता है ताकि हमारे को दिखाई दे, ठीक है। जैसे आपके चमगादड़ होता है तो वो आपके इंफ्रारेड रेज की मदद से ही चलते हैं, ठीक है। विच ग्लैंड प्रोड्यूसेस इंसुलिन, कौन सा ग्लैंड जो है वो प्रोड्यूस करता है इंसुलिन को, तो वो करता है आपका पैनक्रियाज यानी कि अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following component is present in graphite pencil. Pencil के अंदर कौन सा कंपोनेंट होता है, तो होता है वहां पे ग्रेफाइट। हम बोलते हैं लेड पेंसिल, ठीक है, लेड पेंसिल नहीं होता, वहाँ पे जीरो परसेंट उसमें लेड डला होता है। तो पूछा जाता है कि हम पेंसिल में कितने परसेंट लेड होता है, तो वहाँ पे जीरो परसेंट लेड होता है। ठीक है, वहाँ पर क्या होता है, लेड की जगह ग्रेफाइट होता है। तो ऑप्शन जो होगा इसका वो आपका ये ग्रेफाइट होगा। तो एक बार दोबारा से डिस्कस कर लेते हैं। जो वो डिवाइस जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता था वो होता है डायनामो। उसी तरह से सिल्क कौन प्रोड्यूस करता है, वो आपका करता है सिल्क वॉर्म, वो भी प्यूपा में। ठीक है, जो नाइट विजन अपरेटस होता है वो इंफ्रारेड रेज की मदद से चलता है। ठीक है, उसी तरह से जो ग्लैंड इंसुलिन को सिक्रेट करता है वो है पेनक्रियाज। उसी तरह से जो पेंसिल में जो कंपोनेंट होता है वो होता है ग्रेफाइट, ना कि लेड। ठीक है, तो इसमें दिक्कत कर देते हैं लोग। ठीक है, ये आपके प्रीवियस ईयर्स के कोई भी एग्जाम हो उसमें आ चुके हैं, मैंने इसको इंट्रोड्यूस किया यहाँ पे। ठीक है, इलेवंथ क्वेश्चन है, food is cooked quicker in pressure cooker. जो प्रेशर कुकर है उसमें इतना जल्दी खाना क्यों पकता है? क्योंकि वहां पे स्टीम का जो प्रेशर होता है वो बहुत ही हाई होता है और वहां पे प्रेशर के साथ साथ टेम्परेचर भी हाई हो जाता है, तो इस वजह से वहां पर कुकर में जो है फूड जो है जल्दी कुक हो जाता है। ठीक है, function of ozone layer in earth atmosphere is, ozone layer का अर्थ एटमॉस्फेयर में क्या फंक्शन है? वो जो सूर्य से पैराबैंगनी किरणें आती है उनको जो रोकना उसका फंक्शन है, to protect us from ultraviolet rays. Odometer use to measure, odometer क्या किस चीज के मेजरमेंट के लिए यूज होता है? तो वो होता है आपका डिस्टेंस मापने के लिए व्हीकल का, कि कितने डिस्टेंस आप चल व्हीकल में गए। ठीक है, तो फोर्टीन फोर्टीन क्वेश्चन है, weight of a person on moon is, person का मून पे वेट कितना होता है? ठीक है, तो वहां पे एक छठा हिस्सा जो होता है अर्थ से मून पे हो जाता है। मान लो कि आपका अर्थ पे आपका वेट है आपका साठ किलो, तो वहां पर आपका छठा हिस्सा हो जाएगा, यानी कि आपका दस किलो वेट हो जाएगा वहां पे। ठीक है, Spinach leaves are rich source of, spinach leaves जो है वो उसमें क्या होता है ज्यादा, तो उसमें होता है आपका आयरन होता है, आयरन होता है उसमें। ठीक है, तो इन क्वेश्चनों को आप दोबारा से देख लें। ठीक है, कि प्रेशर कुकर में क्यों इतनी जल्दी खाना बनता है, क्योंकि वहाँ पे प्रेशर भी ज़्यादा होता है और हाई टेम्परेचर भी होता है। ओजोन लेयर का काम क्या क्या है, वो अल्ट्रावायलेट रेज से हमारे को प्रोटेक्ट करती है। उसी तरह से ओडोमीटर का काम क्या है कि वो व्हीकल की एक्चुअल डिस्टेंस ट्रेवल को माप लेता है। उसी तरह से weight of person on moon, वहाँ पे मून पे कितना वेट होता है पर्सन का, वो होता है एक छठा हिस्सा। ठीक है, उसी तरह से स्पाइनक लीव्स में आपका जो होता है वो आयरन होता है। ठीक है, तो आज हमने टेन क्वेश्चंस एमसीक्यूज किए, वो भी 2014 का paper, ठीक है। और उसी तरह से हमने आज 15 जो है वो वन लाइनर्स क्वेश्चन किए, वो भी आपके कहीं ना कहीं आ जाते हैं एग्जाम में, तो हमने उनको सबको रिवाइज किया। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कल रात को फिर से 9 बजे मेरे साथ जुड़ना ना भूलेगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।